नमस्कार दोस्तों, आपका स्वागत है study zero to high level में। इस वीडियो में हम डिस्कस करेंगे संपूर्ण world history को। world history में जहां से भी प्रश्न बनते हैं, इस वीडियो में एक भी प्रश्न नहीं छूटेंगे, कुछ भी फालतू नहीं डिस्कस करेंगे, जितने भी प्रश्न बनते हैं उन्हीं टॉपिक को डिस्कस करेंगे। तो देखिए क्या-क्या डिस्कस करने वाले हैं आज हम। पुनर्जागरण काल डिस्कस करेंगे, अमेरिका का स्वतंत्रता संग्राम डिस्कस करेंगे, इटली का एकीकरण, जर्मनी का एकीकरण, फ्रांस की राज्य क्रांति, रूस की क्रांति, औद्योगिक क्रांति, इंग्लैंड में क्रांति, प्रथम विश्व युद्ध, चीनी क्रांति, तुर्की क्रांति, जर्मनी में नाजीवाद, जापानी साम्राज्यवाद, द्वितीय विश्व युद्ध। देखिए दोस्तों, Bihar police में जो है दो तीन प्रश्न जो है ये world history से आया हुआ है। एक तो प्रश्न ये था कार्ल मार्क्स से संबंधित, उसके बाद नाजीवाद वाला था। तो इस तरह के और भी प्रश्न पूछे गए थे। तो आप लोग के लिए ज़रूरी हो गया है किस तारीख को तैयारी करने के लिए आ, world history एक बार रिवीजन करना। तो देखिए डिस्कस करते हैं सबसे पहले पुनर्जागरण। पुनर् पुनर्जागरण का मतलब होता क्या है? पुनर्जागरण का शाब्दिक अर्थ है फिर से जागना। चौदहवीं से सोलहवीं शताब्दी में यूरोप में हुए सांस्कृतिक प्रगति को पुनर्जागरण काल कहते हैं। इस युग में कला, संस्कृत, साहित्य, विज्ञान के क्षेत्र में अनुसंधान हुए, बहुत नए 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 आविष्कार हुए, नए नए लेख लिखे जाने लगे। तो इसी काल को जो है पुनर्जागरण काल कहते हैं। तो इसका आरंभ हुआ था इटली के फ्लोरेंस नगर में। इसके अग्रदूत हम दांते को जानते हैं, जो कि महान कवि थे और उन्होंने रचना की थी डिवाइन कॉमेडी की। इटली स्वर्ग और नरक की काल्पनिक यात्रा जो है इसमें है डिवाइन कॉमेडी में। दूसरा जो है दांते के बाद महत्वपूर्ण भूमिका थे पेट्रोक नामक, आ, आ, और पेट्रोक नामक व्यक्ति ने ही मानववाद का संस्थापक इसे इन्हें माना जाता है। अब देखिए आधुनिक इतिहास का प्रथम राजनीतिक चिंतक कहा जाता है मैकियावेली को। मैकियावेली जो है फ्लोरेंस नगर के थे और ये राजनीतिक, दार्शनिक, संगीतज्ञ, कवि और नाटककार, यानी कि बहुत मल्टी टैलेंटेड लोग थे ये। द प्रिंस नामक रचना भी इन्होंने किया मैकियावेली ने, और आधुनिक राजनीतिक दर्शन का जनक कहा जाता है मैकियावेली को। द लास्ट सपर और मोनालिसा जैसे अमर चित्र के रचयिता हैं लियोनार्डो दा विंची। देखिए द लास्ट जजमेंट और फॉल ऑफ मैन की रचना की है माइकल एंजेलो ने, जो कि मूर्तिकार भी थे और चित्रकार भी थे। जर्मनी भाषा में बाइबल का अनुवाद किया है मार्टिन लूथर ने। शेक्सपियर जो है इंग्लैंड के थे और इनकी रचना है रोमियो और जूलियट, बहुत ही ज़्यादा अमर कृति है, बहुत ज़्यादा फेमस साहित्य है ये। और ये शेक्सपियर जो है इंग्लिश के महान कवि हैं, नाटककार भी कहा जाता है। इनकी रचना देखिए बहुत ही ज़्यादा इंपॉर्टेंट है, कुछ यहाँ पर हम लिए हैं जो पूछे जाते हैं एग्जाम में। The comedy of error, mind midsummer night dream, Hamlet, Othello, King Lear, Macbeth, ये सभी बार बार पूछे जाते हैं एग्जाम में।
आधुनिक प्रयोगात्मक विज्ञान का जन्मदाता रोजर बेकन को कहा जाता है। रोजर बेकन वही आदमी है जिन्होंने बारूद का आविष्कार किया, ये इंग्लैंड के थे। पृथ्वी पृथ्वी जो है सौरमंडल का केंद्र है, ये सर्वप्रथम बताया था कॉपरनिकस ने, जो कि पोलैंड के हैं। एक्चुअली इस बात का जो है खुलासा तो किया था भारतीय वैज्ञानिक, खगोल वैज्ञानिक आर्यभट्ट ने ही 1500 साल पहले, लेकिन उनका जो है ज़्यादा वैल्यू नहीं दिया गया। आप देखिए केपलर, केपलर जो है जर्मनी के थे, ग्रह सूर्य के चारों ओर चक्कर लगाता है, तो ये सर्वप्रथम केपलर ने ही बताया था, जो कि जर्मनी के थे। अब देखिए ग्रेविटी, ग्रेविटी दिया था न्यूटन ने। देखिए ये, ये जो है अंधकार युग के बाद जो आया था पुनर्जागरण, तो इसमें बहुत सारा साहित्य लिखा गया, विज्ञान संबंधित खोज हुआ, तो ये सभी खोज इसी समय में हुआ था। न्यूटन जो थे इसी समय में आए थे, तो इसलिए ये सभी डिस्कस कर रहे हैं हम लोग। धर्म सुधार आंदोलन सर्वप्रथम इंग्लैंड में ही प्रारंभ हुआ इसी समय में। धर्म सुधार आंदोलन का प्रातःकालीन तारा जॉन विल्किन जॉन विक्लिफ को कहा जाता है धर्म सुधार आंदोलन का प्रातःकालीन तारा। क्रिस्टोफर कोलंबस जो है इसी समय में अमेरिका की खोज चौदह सौ बिरानवे में किए थे। क्रिस्टोफर कोलंबस एक्चुअली भारत की खोज करने गए थे और अमेरिका की खोज कर लिए, और वहाँ के व्यक्ति को उन्होंने क्या बोला था, रेड इंडियन। और अमेरिगो वेस्पुची के नाम पर जो है अमेरिका का नाम अमेरिका पड़ा। प्रशांत महासागर का नामकरण किसने किया, तो मैगलन ने किया। मैगलन वही व्यक्ति है जिन्होंने सर्वप्रथम समुद्री जहाज से पूरे विश्व की यात्रा की थी। पुनर्जागरण काल के चित्रकला का जनक कहा जाता है जियाटो को, जियाटो नामक व्यक्ति को। अब देखिए अमेरिका का स्वतंत्रता संग्राम देखते हैं। भारत की तरह अमेरिका में भी ब्रिटिश साम्राज्य की कॉलोनी थी। अमेरिकी स्वतंत्रता संग्राम जो है सत्रह सौ पैंसठ से सत्रह सौ तिरासी ईस्वी तक चला। अमेरिका 50 स्टेट में बटा था। अभी यूनाइटेड स्टेट ऑफ अमेरिका नाम से जानते हैं, तो वो 50 राज्यों का एक संघ है। मूल निवासी कहा जाता है रेड इंडियन। अमेरिका के मूल निवासी को रेड इंडियन कहते हैं। और अमेरिका को पूर्ण स्वतंत्रता मिला 4 जुलाई 1776 को। अमेरिकी स्वतंत्रता युद्ध सत्रह सौ तिरासी में पेरिस की संधि के तहत समाप्त हुआ और इसके नायक कहा जाता है जॉर्ज वाशिंगटन को, जो कि अमेरिका के पहले राष्ट्रपति थे। अमेरिका का स्वतंत्रता संग्राम का तत्कालीन कारण था बोस्टन की चाय पार्टी। आप लोगों ने तो जरूर सुना होगा अगर आप world history पढ़े हैं तो। इस घटना का नायक कहा जाता है सैमुअल एडम्स को। आधुनिक जनतंत्र की जननी और धर्मनिरपेक्ष की जननी जो है प्रजातंत्र का सर्वप्रथम शुरुआत हुआ अमेरिका में ही। अमेरिका में जो है जब ये क्रांति चल रही थी तो उस समय नारा क्या दिया गया था, प्रतिनिधि नहीं तो कर नहीं। सत्रह सौ नवासी में पहला लिखित संविधान जो है अमेरिका का ही बना था।
16 दिसंबर 1773 को जो है बोस्टन की चाय पार्टी हुई थी। अब देखिए 1781 में उपनिवेश सेना सामने आत्मसमर्पण करने वाला ब्रिटिश सेनापति उपनिवेश के सामने जो है आत्मसमर्पण कर दिए थे। वो सेनापति कौन थे? ब्रिटेन के कॉर्नवालिस। आप लोगों ने जरूर पढ़ा होगा भारतीय इतिहास में भी कॉर्नवालिस के बारे में। सिविल सेवा के जनक भी यही हैं शायद। 1808 में दासों के आयात को अमेरिका में अवैध घोषित कर दिया गया। अब्राहम लिंकन 1860 में अमेरिका के राष्ट्रपति बने थे और अब्राहम लिंकन के ही नेतृत्व में अमेरिका में गृह युद्ध हुआ। और गृह युद्ध हुआ किसके बीच था? दक्षिणी और उत्तरी राज्य के बीच में हुआ था। और स्टार्ट कहाँ से हुआ गृह युद्ध का? दक्षिणी राज्य कैरोलिना से शुरुआत हुआ गृह युद्ध का। 1865 में अब्राहम लिंकन की हत्या जॉन विल्किन बुथ ने कर दी थी। फिलोसॉफिकल सोसाइटी, ये थियो, थियोसोफिकल सोसाइटी से कंफ्यूज मत कीजिएगा, ये फिलोसॉफिकल सोसाइटी जो है इसकी स्थापना बेंजामिन फ्रैंकलिन ने की। अब देखिए जर्मनी का एकीकरण देखते हैं। मध्य यूरोप, देखिए जर्मनी एक यूरोपियन कंट्री है। मध्य यूरोप के स्वतंत्र राज्य जैसे कि प्रसा हो गया, बोल, बवेरिया हो गया, सेक्सोनी हो गया, ये आपस में मिलकर जो है एक हुए, तो इसी को कहते हैं हम जर्मनी का एकीकरण। जर्मनी राष्ट्र बना, इसके पीछे बहुत व्यक्तियों का योगदान रहा। देखते हैं बिस्मार्क के बारे में। बिस्मार्क का जन्म जर्मनी में हुआ 1815 में ब्रेटनबर्ग नामक स्थान पर। विलियम फर्स्ट ने है बाजीगर की उपाधि दी बिस्मार्क को, बाजीगर कहा। विलियम प्रथम राजा थे। सेराजेवो का युद्ध हुआ 1866 में, ऑस्ट्रिया ने प्रसा के आगे आत्मसमर्पण कर दिया सेराजेवो के युद्ध में। सूडान का युद्ध हुआ 1870 में फ्रांस और प्रसा के बीच। इसी युद्ध के बाद एकीकरण संभव हो पाया दोस्तों। फ्रांस की राज्य क्रांति जो है सत्रह सौ नवासी में हुई, उस समय राजा थे लुई सोलहवां। फ्रांस में राष्ट्रीय दिवस मनाया जाता है 14 जुलाई को। 14 जुलाई सत्रह सौ नवासी को बास्तील का कारागार तोड़ा गया और उसमें जितने भी कैदी थे उनको मुक्त किया गया। और इसमें नारा क्या दिया गया, बहुत ही इंपॉर्टेंट है, पूछा गया प्रश्न है, स्वतंत्रता, समानता, बंधुत्व का नारा दिया गया फ्रांस की क्रांति से। हमारे संविधान में भी अडॉप्ट किया गया है ये चीजें। मैं ही राज्य हूँ, ये कथन किसका है? ये कथन है लुई चौदहवां का। वर्साय के शीश महल का निर्माण जो है लुई चौदहवां ने ही किया। लुई सोलहवां सत्रह सौ चौहत्तर में गद्दी पर बैठा। उनकी पत्नी का नाम था मैरी एंटोनेट। इनके बारे में एक कथा ये है कि ये सिर्फ, अ, मतलब नहाती नहीं थी, नहाती थी सिर्फ दूध से नहाती थी, कहाँ तक सच है पता नहीं।
टेले, देखिए टेले उस समय भूमि कर को कहते थे टेले, और इन्होंने बोला था वॉल्टेयर ने कि सौ चूहे की अपेक्षा एक सिंह का शासन बेहतर है, वॉल्टेयर ने बोला था। अब देखिए आगे देखते हैं, सोशल कॉन्ट्रैक्ट नामक जो बुक है इनकी रचना की थी रूसो ने, कई बार पूछा गया है। लेटर ऑन इंग्लिश ये भी बुक है वाल्टेयर के द्वारा, और कानून की आत्मा है मॉन्टेस्क्यू के द्वारा। मापतौल की शुरुआत जो है फ्रांस से ही शुरुआत हुई थी। सांस्कृतिक राष्ट्रीयता का जनक हर्डर को कहा जाता है। नेपोलियन बोनापार्ट का जन्म सत्रह सौ उनहत्तर में कोर्सिका में हुआ। इनके पिता का नाम था कार्लो बोनापार्ट। और ऑस्ट्रिया के प्रमुखता को समाप्त कर दिया गया नेपोलियन के द्वारा। फ्रांस में डायरेक्टरी शासन का अंत कर दिया गया सत्रह सौ निन्यानवे में, और अठारह सौ चार में सम्राट बना कौन? नेपोलियन। आधुनिक फ्रांस का निर्माता कहा जाता है नेपोलियन को, नेपोलियन बोनापार्ट को, और इंग्लैंड, इंग्लैंड को बनियों का देश जो है नेपोलियन ने कहा था। अब देखिए आगे, इटली का एकीकरण की तलवार कहा जाता है गैरीबाल्डी को। अब इटली के एकीकरण की तरफ से हम, हम बढ़ रहे हैं। एकीकरण का श्रेय जाता है मेजिनी, काबूर और गैरीबाल्डी, ये तीनों अहम व्यक्ति थे जिनके प्रयास से इटली का एकीकरण संभव हो पाया। इटली की एकता का जन्मदाता कहा जाता है नेपोलियन को, नेपोलियन बोनापार्ट को। यंग इटली की स्थापना की मेजिनी ने। उसी तरह से भारत में यंग इंडिया की स्थापना किसने की? महात्मा गांधी ने। देखिए लाल कुर्ती सेना जो है गैरीबाल्डी के द्वारा तैयार किया गया, और कार्बोनेरी सोसाइटी गिवर्ती के द्वारा तैयार किया गया, बनाया गया। विक्टर एमेनुअल जो है सार्डिनिया के थे, इनको प्रधानमंत्री बना दिया गया, जिसके कारण भी ये क्रांति हुई थी। आज अब देखिए जर्मनी का एकीकरण देखते हैं। जर्मनी के एकीकरण में मुख्य जो है नायक थे बिस्मार्क। बिस्मार्क सबसे शक्तिशाली राज्य जर्मनी के एक, जर्मनी में था प्रशा। राष्ट्रीयता का संदेशवाहक जो है नेपोलियन बोनापार्ट बने थे। जर्मनी में राष्ट्र, राष्ट्र सभा को डायट कहते हैं। जैसे हमारे यहाँ संसद होता है ना, उसी तरह जर्मनी में डायट होता है। अ, समाजवाद शब्द का प्रथम प्रयोग किया गया था रॉबर्ट ओवन के द्वारा। आदर्शवाद समाज के प्रवक्ता थे रॉबर्ट ओवन, और कार्ल मार्क्स जर्मनी के थे, और इन्होंने दास कैपिटल नामक फेमस बुक की रचना की है। कम्युनिस्ट मैनिफेस्टो नामक पुस्तक लिखा है कार्ल मार्क्स ने। यहाँ से क्वेश्चन भी पूछा गया था। कार्ल मार्क्स बहुत ही ज़्यादा इंपॉर्टेंट है, सुपर इंपॉर्टेंट है ये। लंदन में फोबियन सोसाइटी की स्थापना अठारह सौ चौरासी में हुई, और दुनिया के मजदूरों एक हो, ये सभी जो है कार्ल मार्क्स के द्वारा मुख्य फैक्ट है, ये सभी पूछे जा सकते हैं। रूस की क्रांति अब देखते हैं।
रूस में जो है जार कहते हैं किसको? जार कहते हैं रूस के सम्राट या शासक को। जार मुक्तिदाता के नाम से जाना जाता है कौन? अलेक्जेंडर द्वितीय। जार शाही समाप्त हुआ था 1917 में रूस में, और अंतिम जार था रूस का जार निकोलस द्वितीय। और इन्होंने जो नारा दिया था, एक जार एक चर्च का नारा दिया था जार निकोलस द्वितीय ने। 1917 में प्रथम विश्व युद्ध में रूस की पराजय हुई और रूस बहुत ही ज़्यादा कमज़ोर था उस समय। जापान जैसे छोटे देश ने रूस को हरा दिया था। रूस कितना क्षेत्रफल क्षेत्रफल की दृष्टि से सबसे बड़ा देश है रूस। अब देखिए, बोल्शेविक क्रांति के जनक कहा जाता है लेनिन को, और लेनिन ने ही चेका नामक जो है दल का गठन किया था लेनिन ने, और लाल सेना बनाया था ट्रॉट्स्की ने। अन्ना कैरोलिना जो है ये लियो टॉल्स्टॉय के द्वारा लिखा गया रच, रचना है। शून्यवाद का जनक माना जाता है तुंगनेव को। देखिए, इस तरह के प्रश्न पूछे जा सकते हैं, शुंगवाद, समाजवाद। देखिए, रूसी साम्यवाद का जनक कहा जाता है प्लेखानोव को। सोशल डेमोक्रेटिक दल की स्थापना 1930 में रूस के रूस में हुई। अब देखिए, बोल्शेविक का अर्थ होता है, बोल्शेविक क्रांति हुई थी ना, बोल्शेविक का अर्थ होता है बहुसंख्यक, वहीं अल्पसंख्यक का मतलब होता है मेंशेविक, मेंशेविक अल्पसंख्यक। बोल्शेविक के नेता लेनिन थे। अप्रैल थीसिस, अप्रैल थीसिस क्या है? अप्रैल थीसिस है 16 अप्रैल 1917 को लेनिन ने क्रांतिकारी योजना प्रकाशित की थी और इसी योजना को कहते हैं अप्रैल थीसिस। उन्नीस सौ एक इक्कीस में नई आर्थिक नीति जारी की गई थी लेनिन के द्वारा। आधुनिक रूस के निर्माता कहा जाता है स्टालिन को। राइट्स ऑफ मैन के लेखक हैं थॉमस पेन। मदर की रचना की है मैक्सिम गोर्की ने। अस्थायी क्रांति के सिद्धांत के प्रवर्तक हैं ट्रॉट्स्की। पहला विश्व युद्ध में लेनिन का नारा था युद्ध का अंत करो। इंडस्ट्रियल रिवॉल्यूशन जो है सर्वप्रथम इंग्लैंड में ही स्टार्ट हुआ था और स्टार्ट हुआ था उस समय ज़्यादा उत्पादन क्या चीज़ का हो रहा था? सूती वस्त्र का उत्पादन। सर्वप्रथम जो है पक्की सड़क बनाने की विधि स्कॉटलैंड में खोजी गई थी और सेफ्टी लैंप का आविष्कार किया था उसी समय हम्फ्री डेवी ने। स्पिनिंग जेनी का आविष्कार किया था जेम्स हारग्रीव्स ने। इंग्लैंड में गृह युद्ध देखते हैं। इंग्लैंड में गृह युद्ध हुआ था 1642 से चार्ल्स एक के समय में, उस समय राजा थे चार्ल्स फर्स्ट। गौरवपूर्ण पूर्ण क्रांति, इंग्लैंड की गौरवपूर्ण क्रांति हुई थी 1688 में और उस समय जेम्स द्वितीय वहाँ के शासक थे। सौ वर्षीय युद्ध, सौ वर्षीय युद्ध पूछा जा चुका है प्रश्न। सौ वर्षीय युद्ध हुआ था इंग्लैंड और फ्रांस के बीच और गुलाबों का युद्ध जो है इंग्लैंड में हुआ। इंग्लैंड में सर्वसाधारण अधिकार पत्र यानी कि एक तरह से कह सकते हैं फंडामेंटल राइट को जो है मैग्ना कार्टा कहा जाता है। तो वहीं से हमारे संविधान में भी जो है मौलिक अधिकार जो लिया गया तो उसको मैग्ना कार्टा कहते हैं। यहीं एक्चुअली लिया गया है यूएसए के संविधान से, उसके कहते हैं मैग्ना कार्टा मौलिक अधिकार को। एलिजाबेथ एलिजाबेथ जो है ट्यूटर वंश की थी। अभी जो हम लोग ट्विटर चला ले रहे हैं वही नाम था उनके वंश का। इंग्लैंड में गृह युद्ध सात वर्ष तक चला था। गृह युद्ध में जो है राजा को फांसी दे दिया गया, चार्ल्स प्रथम को। राजा के समर्थक को कैवेलियर कहा जाता था और संसद के समर्थक को कहा जाता था राउंड हेड्स। अब देखिए प्रथम विश्व युद्ध की ओर चलते हैं। प्रथम विश्व युद्ध जो है प्रारंभ हुआ था 23 जुलाई 1914 से 18 तक चला था, चार वर्ष तक। सैंतीस देशों ने भाग लिया था प्रथम विश्व युद्ध में। और उसका कारण क्या था? तत्कालीन कारण था ऑस्ट्रिया के राजकुमार की हत्या कर दी गई थी सर और सर्बिया में, तो सर्बिया पर आक्रमण कर दिया गया ऑस्ट्रिया के द्वारा। अब संपूर्ण विश्व दो खेमे में बट गया, पहला था मित्र राष्ट्र और दूसरा था धुरी राष्ट्र। धुरी राष्ट्र का नेतृत्व कर रहा था जर्मनी, और जबकि मित्र राष्ट्र में मुख्यतः थे इंग्लैंड, जापान, अमेरिका, फ्रांस, रूस, ये सभी महाशक्ति जो है मित्र राष्ट्र में थे। अब गुप्त संधियों की प्रणाली का जनक कहा जाता है बिस्मार्क। काला हाथ क्या है? काला हाथ है सर्बिया की गुप्त क्रांतिकारी संस्था जो है काला हाथ है। प्रथम विश्व युद्ध के समय अमेरिका का राष्ट्रपति कौन थे? वुड्रो विल्सन। यूएसए अमेरिका जो है 6 अप्रैल 1917 को शामिल हुआ। देखिए क्यों शामिल हुआ? देखिए जब जर्मनी के यू बोट द्वारा इंग्लैंड के लुसितानिया नामक जहाज को डुबा दिया गया तो उसमें उस जहाज में टोटल ग्यारह सौ तिरपन व्यक्ति थे, जिसमें से 128 व्यक्ति अमेरिकी थे जो कि मारे गए, तो इसीलिए अमेरिका भी शामिल हो गया। और युद्ध की समाप्ति कब हुई? 11 नवंबर 1918 को समाप्ति हुई, चार वर्ष के बाद युद्ध की। पेरिस सम्मेलन हुआ 1919 में, 27 देशों ने भाग लिया, जिसका मुखिया कौन था? तीन देशों ने अगुवाई किया, ब्रिटेन, फ्रांस और अमेरिका ने। 1919 में वर्साई की संधि हुई जर्मनी के साथ। अब देखिए चीनी क्रांति, थोड़ा चीनी भी देख लेते हैं। चीनी क्रांति जो है, चीन में पहले मंचू वंश का शासन था, 1911 तक मंचू वंश का शासन चला। चीनी क्रांति के जो नायक हैं, चीन के राष्ट्रपिता हैं सन यात सेन। तुंग मेंग दल की स्थापना इन्होंने की थी 1905 में। क्यों की थी? इसका उद्देश्य था मंचू वंश के शासन को समाप्त कर देना। कोनी कोविनेड लीग सोसाइटी की स्थापना सन यात सेन ने किया। चीने, चीन के राष्ट्रपिता सन यात सेन को ही कहा जाता है।
और चीन में राष्ट्रवाद के सिद्धांत, तीन सिद्धांत दिए थे, लोकतंत्रवाद, सामाजिक न्याय और राष्ट्रवाद, ये तीनों दिए थे। खुले द्वार की नीति जो है सर्वप्रथम चीन में अपनाया गया था। खुले द्वार जो है संबंधित है व्यापार से और ब्रिटेन के प्रयास से ये संभव हो पाया था। अब देखिए, एशिया का मरीज कहा जाता है चीन को, जबकि यूरोप का मरीज किसे कहते हैं? तुर्की को कहते हैं। 1925 में कम्युनिस्ट पार्टी बना था चीन में। आधुनिक तुर्की के जन्मदाता माना जाता है। अब तुर्की में प्रवेश कर चुके हैं हम लोग, तो ये माना जाता है मुस्तफ़ा कमाल पाशा, इन्हें अतातुर्क भी कहा जाता है। और ये जो है एक श्रेष्ठ सेनापति थे। गल्लीपोली का युद्ध जो है इससे इनकी सैन्य शक्ति का प्रदर्शन होता है। 1919 में सैनिक पद से इन्होंने इस्तीफा दे दिया। लोजान की संधि 1923 में हुई तुर्की और यूनान के बीच में। तुर्की गणतंत्र की घोषणा हुई 23 अक्टूबर 1923 को और मुस्तफ़ा कमाल पाशा ने तुर्की में खिलाफत आंदोलन को 3 मार्च 1924 को समाप्त कर दिया गया। आपको अगर याद होगा तो भारत में भी खिलाफत आंदोलन चला था, किसके नेतृत्व में? गांधी जी के अंदर, और ये अली बंधु कर रहे थे। अब देखिए, रिपब्लिक पार्टी जो है तुर्की में, इसकी स्थापना मुस्तफ़ा कमाल पाशा ने की और इस्तांबुल, इस्तांबुल जिसका पुराना नाम है कुस्तुनतुनिया। खलीफा पद के की समाप्ति भी इन्होंने ही किया था, मुस्तफ़ा कमाल पाशा ने। 1925 में तुर्की में टोपी यानी पुरुषों के लिए टोपी और महिलाओं के लिए बुर्का बैन कर दिया गया था। फासिस्ट का उदय सर्वप्रथम इटली में हुआ। इसके जन्मदाता, फासिस्ट के जन्मा जन्मदाता मुसोलिनी को कहा जाता है। देखिए, Bihar police में ये प्रश्न पूछे गए थे, फासिस्ट के जन्मदाता, फासिस्ट से संबंधित कौन है, ये पूछा गया था, तो ध्यान रखिएगा यहीं से प्रश्न आ रहे हैं। मुसोलिनी का जन्म 1813 में रोमगना में हुई। इन, इनके दल का नाम था फांसीवाद, और ये फांसीवाद दल के जितने भी सदस्य होते थे काला कमीज पहनते थे। और मुसोलिनी का अन्य नाम था ड्यूस। 22 निगम बनाए थे इन्होंने। इटली में फांसीवाद का अंत 1945 में हो गया था। जर्मनी, जर्मनी में अब देखिए पिछले शिफ्ट में पूछा गया था फांसीवाद। अब देखिए ये भी नाजीवाद भी पूछा जा सकता है। नाजीवाद का नेतृत्व किया है किसने? हिटलर ने। हिटलर का जन्म अठारह सौ नवासी में जर्मनी में हुआ। नेशनल सोशलिस्ट पार्टी या नाजी दल इसे ही कहते हैं, 1920 में बना था हिटलर के द्वारा। जर्मनी वर्क्स पार्टी ये भी हिटलर के द्वारा बनाया गया। 1833 में जर्मनी का प्रधानमंत्री बन गए कौन? हिटलर। बहुत ही पावरफुल मैन थे। इनका नारा था एक राष्ट्र एक नेता, और इनकी आत्मकथा का नाम है मेरा संघर्ष, यानी मीन कैम्प नाम से है। प्रचार करने वाले को का, नाजी दल का प्रचार मुख्य जो प्रचारक था उसका नाम था गोएबल्स।
हिटलर ने पोलैंड पर आक्रमण कर दिया कब? उन्नीस सौ उनचालीस में, और यही कारण है द्वितीय विश्व युद्ध का। यहीं से आप देखिए विश्व युद्ध स्टार्ट हो जाएगा द्वितीय। 30 अप्रैल 1945 को यह आत्महत्या कर लिए, विश्व युद्ध खत्म होने वाला था। अब देखिए जापान के साम्राज्यवाद का प्रथम शिकार चीन हुआ। जापान का जो साम्राज्य फैल रहा था पूरा, तो सबसे पहले चीन उसका शिकार हुआ। अठारह में बलपूर्वक अमेरिकी नागरिक पेरी ने जापान का द्वार अमेरिका के व्यापार के लिए खोल दिया। जापान में आधुनिकीकरण की शुरुआत की थी मुत्सुहितो ने। अठारह सौ बहत्तर में जापान ने सैनिक सेवा अनिवार्य कर दिया, सबके लिए, सबको सैनिक सेना में सेवा देना ही पड़ेगा। 1905 में रूस को हराया। देखिए रूस जैसे इतने विशाल देश को हरा दिया, जापान बहुत ही सशक्त देश था। और पोर्ट्समाउथ माउथ की संधि हुई थी रूस और जापान के बीच, जब हराया था जापान ने रूस को। पीत आतंक के नाम से जाना जाता है जापान को। जापान जो है द्वितीय विश्व युद्ध में धुरी राष्ट्र का हिस्सा था, जबकि पहले विश्व युद्ध में मित्र राष्ट्र का हिस्सा था। दूसरा वर्ल्ड वार जो है उन्नीस सौ उनचालीस में, 1 सितंबर उन्नीस सौ उनचालीस को स्टार्ट हुआ, 10 सितंबर 1945 को खत्म हुआ, 6 साल तक चला था। प्रथम विश्व युद्ध 4 साल तक चला था। अमेरिका ने 6 अगस्त को हिरोशिमा पर लिटिल बॉय नामक बम गिराया और 9 अगस्त को नागासाकी पर फैटमैन नामक बम गिराया। द्वितीय विश्व युद्ध जो है इकसठ देश ने भाग लिया था। इंग्लैंड का प्रधानमंत्री उस समय था विंस्टन चर्चिल, जिस जिन्होंने महात्मा गांधी को द्वितीय गोलमेज सम्मेलन में नंगा फकीर इन्होंने ही बोला था। ऑपरेशन बारबोसा ये चला था जर्मनी द्वारा रूस पर आक्रमण को जो है ऑपरेशन बारबोसा के नाम से जाना जाता है। कभी-कभी ऑपरेशन भी पूछ लिया जाता है तो ध्यान रखिएगा। अमेरिकी राष्ट्रपति जो है फ्रैंकलिन डी रूजवेल्ट थे उस समय जब विश्व युद्ध चल रहा था। उसी के बाद यूनाइटेड नेशन का गठन हुआ तो उनमें भी जो है योगदान इनका ही रहा था, फ्रैंकलिन डी रूजवेल्ट का। इंग्लैंड के अलगाववादी नीति का विचारक हैं सेलिसेवरी। आरोपित संधि कहा जाता है किसको? वर्साई की संधि। इसी संधि के साथ बार बार छेड़छाड़ होता जा रहा था तो युद्ध स्टार्ट हो गया। दूसरा वर्ल्ड वार में जर्मनी के पराजय का श्रेय दिया जाता है रूस को। मित्र राष्ट्र द्वारा पराजित होने वाला अंतिम राष्ट्र था कौन सा? जापान, जो कि 10 सितंबर को पराजय घोषित किया गया इनके द्वारा। एक महीना एक दिन के बाद, किसके एक महीना एक दिन बाद? जब नागासाकी पर बम गिरा था 9 तारीख को, उसके एक महीना एक दिन बाद इन्होंने हार घोषित कर लिया। उसके परिणाम स्वरूप जो है द्वितीय विश्व युद्ध के परिणाम स्वरूप यूएनओ का गठन हुआ 24 अक्टूबर 1945 को। बस धन्यवाद, इतना ही था।